यहाँ पर IGNOU जितने विद्यार्थी आज मैं स्टूडियो के माध्यम से IGNOU के सभी विद्यार्थियों के लिए जून 2021 के एग्जामिनेशन को ऊपर डिस्कस करने वाला हूं। अभी जिन विद्यार्थियों ने मार्च 2022 सेशन में एग्जाम जो दिए हैं उन सभी विद्यार्थियों के लिए, प्लस में जिन विद्यार्थियों को एग्जाम नहीं हुआ उन सभी विद्यार्थियों के लिए, और जिन विद्यार्थियों का प्रमोशन ऑफर दिया गया था या बैकलॉग के विद्यार्थी है, सभी विद्यार्थियों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली वीडियो। तो एक एक करके मैं सारी नोटिफिकेशन, सारी क्वेरी को मैं दूर करने वाला हूँ, जिसमें कि आपका स्टडी मटीरियल भी इंक्लूड है, प्लस में आपका असाइनमेंट जून 2022 सेशन का और दिसंबर 2022 सेशन का असाइनमेंट, मतलब दिसंबर 2021 सेशन का जिन विद्यार्थियों ने असाइनमेंट अभी तक सबमिट नहीं किया उसके ऊपर भी डिस्कस करूँगा। और जिन विद्यार्थियों को फेल हो गए मार्च 2022 सेशन में, तो क्या उनको एग्जाम दिया जाएगा, नहीं दिया जाएगा, या फिर उनका प्रमोशन छीन लिया जाएगा, क्योंकि अकॉर्डिंग टू 2020 नोटिफिकेशन में जो प्रमोशन को ऑफर मेंशन किया गया था उसमें एक चीज़ साफ साफ क्लेरिफाई की गई थी, जो कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो एक एक करके चाहे 2019 सेशन को, बैकलॉग को या थर्ड ईयर के विद्यार्थियों, कौन कौन विद्यार्थी अपेयर होने वाला, कौन कौन विद्यार्थी अपेयर नहीं होने वाला, और 35 कॉन्वोकेशन के लिए कौन कौन अपना रजिस्ट्रेशन कर सकता है और कौन कौन इनविटेशन कार्ड के लिए इंक्लूड है, सब चीज़ मैं क्या एक एक इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाला हूँ। तो चैनल पर ना तो चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करते हो और इस वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाली। तो सबसे पहले नोटिफिकेशन की बात करूँ, जून का जो एग्ज़ाम है वो कब से कंडक्ट किया जाएगा और कौन कौन विद्यार्थी इस एग्ज़ाम में अपेयर हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं साफ साफ बता दूँ, अभी क्या कुछ आर्टिकल के माध्यम से क्यों न्यूज़पेपर की कटिंग है जो कि अनदर यूनिवर्सिटी है, साफ साफ कह रही है कि जो फाइनल ईयर के जितने विद्यार्थी हैं उन सभी का एग्ज़ाम जो जून में होने वाला है, उन सभी के एग्ज़ाम अगर जून में हो जाते हैं, इट मीन जून से अगस्त के बीच में एग्ज़ाम हो सकते हैं। अगर जून से अगस्त के बीच में आपके एग्ज़ाम नहीं कंडक्ट किए जाते, इट मीन्स कह सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम फिर से एक्सटेंडेड कर दिया जाएगा, क्योंकि क्या इस बार भी चुनाव की सिचुएशन हो सकती है और इस बार चुनाव की सिचुएशन होने में जाहिर सी बात है अगर आपके एग्ज़ाम जून में नहीं कंडक्ट किए जाते तो फिर से आपके एग्ज़ाम डिले हो सकते हैं इस प्रकार से। बट आपकी ये चांसेस भूल जाओ कि आपका एग्जाम क्या ओ बी मोड में होगा, जिस प्रकार से पिछली बार जो हुआ था इससे पहले कि मोस्टली विद्यार्थियों ने ट्वीट रीट्वीट करा था और हमने फोर्स भी करा था, मेल करा था, बट IGNOU की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया था ओपन एग्जाम को लेकर। और मोस्टली विद्यार्थी ये भी चाहते हैं कि हमारे एग्जाम डिले ना होता। मैं सभी से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इस बार पिछली बार की तरह इस बार भी ना हो, इस बार हम चाहते हैं कि एग्ज़ाम जो हो टाइम पर हो, बस डिले एग्ज़ाम ना हो, ये चाहते हैं। अब मैं बात करता हूँ बैकलॉग और प्रमोशन जिन विद्यार्थियों को ऑफर दिया गया था या जो विद्यार्थी मार्च 2022 में किसी भी सब्जेक्ट में रह गए हैं या बैकलॉग आ गई है, तो क्या उनका प्रमोशन छीन लिया गया है या फिर उनको एग्ज़ाम होगा, और अगर होगा तो उसकी लास्ट मतलब कि लास्ट क्राइटेरिया क्या है, मतलब कि कब तक वो कंप्लीट कर सकते हैं अपने कोर्स को। तो यहाँ पर मैं बता दूँ, जून 2022 से मतलब कि 2020 सेशन में एक प्रमोशन ऑफर निकाला था जिसमें कि साफ साफ क्लेरिफाई कर दिया गया था कि 2020 सेशन के जितने विद्यार्थी जिनके जून 2021 सेशन में एग्जाम होने वाले थे, फिर उसके बाद एग्जाम दिसंबर 2021 में डिले कर दिया, फिर उसके बाद मार्च 2022 में कंडक्ट करवाने की बात कही गई थी। बट उसमें साफ साफ ये मेंशन किया गया था कि अगर आप मार्च 2022 सेशन में जिन विद्यार्थियों का एग्जाम हो रहा हो, जिन विद्यार्थियों को 2020 सेशन में प्रमोशन ऑफर दिया गया था, दैट मीन्स अगर आप एक भी सब्जेक्ट में, अगर आपके पास आठ सब्जेक्ट है या छः सब्जेक्ट है, छः सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट में रह जाते हो, उस दौरान क्या आपका प्रमोशन छीन लिया जाएगा, बट आपको क्या एक मौका दिया जाएगा। मौका क्या है कि आप जून 2022 सेशन में क्या एग्जामिनेशन में अपेयर हो सकते हो। अगर जून 2022 सेशन में भी थर्ड ईयर का एग्जाम प्लस में जिसमें बैक आई है उसका एग्जाम अगर आप इस, इस बैकलॉग का एग्जाम को क्लियर कर पाते हो और प्लस में इसका भी एग्जाम को क्लियर कर पाते हो, दैट मीन्स आपको प्रमोशन ऑफर दिया जाएगा। अदरवाइज क्या जो 2020 सेशन में फर्स्ट ईयर के जितने विद्यार्थी थे उनको प्रमोशन जो ऑफर दिया गया था उनका प्रमोशन छीन लिया जाएगा और आपको दोबारा से एग्जाम दिया जाएगा, ऐसा साफ साफ, क्योंकि इसकी भी लाइफ टाइम लिमिट होती है हर एक कोर्स की, किसी की चार साल होती है, किसी की पाँच साल होती है, किसी की छः साल होती है। तो अगर उस टाइम ड्यूरेशन के दौरान अगर उस कोर्स को कंप्लीट नहीं कर पाते हो दैट मीन्स क्या आपको क्या दोबारा से एग्जाम देना पड़ेगा, ये साफ साफ क्राइटेरिया में लिखा हुआ था, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ नेक्स्ट नोटिफिकेशन की। नेक्स्ट नोटिफिकेशन है कि एग्जामिनेशन फॉर्म की लिंक कब तक अपडेट हो जाएगी क्योंकि ऑफिशियल वेबसाइट पर कब तक चांसेस है अगर एग्जाम होते हैं जून 2022 सेशन में। तो, तो यहाँ पर मैं साफ साफ बता दूँ, आर्टिकल और न्यूज़पेपर के माध्यम से ये क्लेरिफाई हो चुका है कि अगर आपके एग्ज़ाम अगले महीने के जून, अगले महीने कह रहा हूँ कि जून के क्या है, मतलब कि जून के स्टार्टिंग वीक में अगर आपकी लिंक अपडेट कर दी जाती है IGNOU की तरफ से, IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर, दैट मीन्स कह सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम हो सकते हैं। अदरवाइज अगर आपके नहीं अपडेट होती है, क्योंकि एग्जामिनेशन फॉर्म और हॉल टिकट कब तक रिलीज़ होता है, एग्जामिनेशन फॉर्म के एक महीने पहले IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट कर दिया जाता है और इन्फॉर्म कर दिया जाता है, पहले अपडेट कर दिया जाता है कि आप सभी को क्या एग्जामिनेशन फॉर्म इन इन विद्यार्थियों को फिल करना है, और जिन्होंने पहले पैसे भर दिए हैं फीस पहले से जमा कर दी है, जैसे कि बैकलॉग के विद्यार्थियों का, ठीक है, उनकी को फीस एडजस्टमेंट कर ली जाएगी जून 2022 सेशन में, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। फिर उससे पहले के विद्यार्थियों, हॉल टिकट की बात करूँ, हॉल टिकट तो यार जाहिर सी बात है, इससे पहले वाला जो एग्जाम हुआ था मार्च 2022 में, उसमें भी आपके जो हॉल टिकट आया था एक हफ्ते पहले, जून 2022 में जब थर्ड ईयर का एग्जाम हुआ था एक हफ्ते पहले क्या हॉल टिकट IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज कर दी गई थी। असाइनमेंट की बात करूँ, असाइनमेंट जो है आपका जून 2022 सेशन का 15 मई डिसाइड किया गया है। क्या लगता है कि आखिर इसकी डेट को एक्सटेंड कर सकते हैं कि नहीं कर सकती? आपको क्या चांसेस लगते हैं कि IGNOU इसकी डेट को एक्सटेंड कर सकते हैं कितनी परसेंट? और जिन विद्यार्थियों ने अभी तक सबमिट नहीं किया, यार सबमिट कर दो, IGNOU बार बार मौका नहीं देगी आपको, फिर उसके बाद रोने के अलावा आपके पास कोई भी चांसेस नहीं, कोई भी मौका नहीं है। फिर आप चाहे टांग घिसड़ लो, आप ऑफलाइन के माध्यम से जाओ या ऑनलाइन के माध्यम से सबमिट करो, ऑनलाइन का तो पोर्टल ही बंद हो जाएगा, आप ऑनलाइन एक ही ऑप्शन रहेगा ऑफलाइन के माध्यम से, उसमें भी आपको रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी, भागदौड़ करनी पड़ेगी, देन आपका क्या असाइनमेंट सबमिट होगा। तो ऐसी मिस्टेक करते क्यों हो, जब इस पता है कि IGNOU क्या मौका दे रही है तो उस मौका का फ़ायदा उठाओ ना, अपने असाइनमेंट को सबमिट करो। दिसंबर 2021 की बात करूँ दिसंबर 2021 सेशन का भी, जिन्होंने असाइनमेंट सबमिट नहीं किया सबमिट कर दो। रिजल्ट भी अपडेट हो रहे दिन प्रतिदिन। अगर आपने रिजल्ट अपना status चेक नहीं किया या फिर आपके नंबर कम आए रहे या आपको लगता है कि रिवोल्यूशन का फॉर्म भरना चाहिए, देन आप रीचेक करवा सकते हो। आप हो सकता है कि आपके नंबर बढ़ सकते हैं और कम भी हो सकते हैं, कोई चांसेस नहीं कह सकते। अगर कॉन्फिडेंट है कि लगता है कि मेरे नंबर पाँच छः, अगर पाँच छः तो कोई फ़ायदा नहीं पैसे देने का। अगर आपको लगता है कि हाँ सही में कुछ नंबर बढ़ सकते हैं दस पंद्रह बीस जो भी आप चाहते हो, मतलब जो भी आपने सोच रखा है कि इतने बढ़ सकते हैं अंदाजे से, तो आप करवा सकते हो। बेसिकली कोई छोटे ज़्यादा पैसे भी नहीं है, आप रिवोल्यूशन करवा सकते हो जिसके माध्यम से आपके नंबर बढ़ सके और आपका क्या इन फ्यूचर आप अनदर कोर्सेज में एडमिशन लेना चाहते हो तो वहाँ पर क्या फ़ायदेमंद। और थर्टी फाइव कॉन्वोकेशन के लिए मैं बात बता दूँ, थर्टी फाइव कॉन्वोकेशन के लिए इन्विटेशन भेज रखा है, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँ। उससे पहले वाली वीडियो में थर्टी फाइव कॉन्वोकेशन और रजिस्ट्रेशन के ऊपर मैंने डिस्कस कर दिया था। स्टडी मटेरियल आपका पोस्ट ऑफिस पर नहीं आया है, बहुत सारे विद्यार्थी ट्वीट कर रहे हैं, हैशटैग कर रहे हैं स्टडी मटेरियल को लेकर, क्योंकि जब मार्च दो हज़ार बाईस में जब एग्जाम जो हुए थे ना, उसमें भी स्टडी मटेरियल टाइम पर नहीं आया था। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी थे सॉफ्ट कॉपी के माध्यम से उन्होंने पढ़ाई करी थी और एग्ज़ाम दिया था उसे पढ़कर। तो इस बार भी ना हो जून दो हज़ार बाईस सेशन में सबसे पहले अपना status चेक करो। status चेक करने के बाद अगर नहीं आया तो आपके ग्रीवेंस डालो, ग्रीवेंस या मेल कर सकते हो या फिर ऑफलाइन के माध्यम से अपनी कंप्लेन वहाँ पर जमा कर सकते हो। तो ये नोटिफिकेशन थी। अगर फिर भी किसी प्रकार की क्वारी एग्जामिनेशन को लेकर तो आपके कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। आज के लिए धन्यवाद।